Hello everyone, I welcome to all of you in this video. इस वीडियो में आज हम करने जा रहे हैं एक नया lecture environment, ecology, biodiversity and climate change. दोस्तों ये वाला जो टॉपिक है आपके jkpsi के एग्ज़ाम के सिलेबस में मेंशन दिया है, आपके VLW के एग्जाम में भी ये चीज़ें मेंशन है, Biodiversity, Ecology और Environment. ये दोनों एग्जाम के लिए हमारा आज का लेक्चर इंपॉर्टेंट है। अगर हाँ, यहाँ पे अगर कोई फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का कैंडिडेट्स भी अगर इस वीडियोस को देख रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर उस बच्चे के लिए भी इतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इन दोनों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के इस वीडियो में लगभग लगभग हम थर्टी क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, तो विद डिटेल के साथ। जैसे कि आपने लेक्चर नंबर कल वन देखा ज्योग्राफी का, बच्चों का ये कहना है कि सर ज्योग्राफी पे आप ज़्यादा फोकस कर रहे हो, अदर सब्जेक्ट्स पे भी, अदर जो सिलेबस में कंपोनेंट दिए उन पे भी ज़्यादा फोकस किया जाए। तो दस-, तो दोस्तों हमारी अब ये रूटीन रहेगी कि हम Environment, Ecology पे भी लेक्चर लाएँ, पॉलिटी पे भी लाएँ, इंडियन इकॉनमी पे भी लाएँ और हिस्ट्री पे भी लाएँ और इंडियन ज्योग्राफी पे भी लगाएँ, तो क्योंकि यही एक मेन टॉपिक है। तो मैंने सोचा था कि Reasoning का एक मैं टेस्ट आपसे कंडक्ट कर लूँ ट्वेंटी मार्क्स का, जिसमें Reasoning और मैथमेटिक्स के कुछ क्वेश्चन जो आपके, अ, एग्जाम में आने के चांसेस काफ़ी हों, जो jkpsi के एग्जाम में पूछे जा सकते हों, तो उनको उस तरह के क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कशन करना चाहता हूँ। तो इस वीडियो में तो हम Environment, Ecology, Biodiversity और क्लाइमेट चेंजेस के बारे में कुछ MCQs करेंगे। सो, सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये जो आपका सामने स्क्रीन पर जो आपको एक क्वेश्चन दिख रहा है, इस क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। जो बच्चा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताएगा नेक्स्ट वीडियो में उसका नाम हम ज़रूर शो करेंगे कि उसने क्या कितनी डिटेल के साथ इसका आंसर किया है। तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो jk practice को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आपको इन फ्यूचर टाइम भी मिलती रहेंगी अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो जिस तरह से आप प्यार अपना दिखा रहे हो उसी तरह से वीडियो को सपोर्ट करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा, और इसी तरह से हम आपके लिए भी नए नए, अ, लेक्चर्स आपके लिए लाते रहेंगे। Which of the following is not related to the environment protection? इनमें से अगर देखिए Environment प्रोटेक्शन जो एक्ट था वो कब चलाया गया, EPA जिसको हम बोलते हैं 1986 में, ठीक है। Environment प्रोटेक्शन एक्ट जो चलाया गया कब चलाया गया, 1986 में। उसमें क्या गया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को हम प्रोटेक्ट करेंगे। कहने का मतलब है कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी करेंगे। जो चीज़ें जैसे कि मान लो कि हम अभी हमारे Environment पे अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे लैंड पे देखें तो बहुत सारे हमें ट्रीज देखने को मिलते हैं, फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। अगर उनके हम डिफॉरेस्टेशन करना स्टार्ट कर दें, यानी कि कटिंग ऑफ द ट्रीज हम स्टार्ट कर दें, तो जो आने वाली हमारी जनरेशन होगी उनको उस चीज़ की फैसिलिटी नहीं मिल पाएगी, ठीक है। एक तो ये चीज़ होगी क्योंकि ये चीज़ें हमें प्रोटेक्ट करके रखनी पड़ेंगी उन बच-, उन जनरेशन के लिए। जैसा कि सुनने में आता है कि 2050 में पेट्रोल पूरे पेट्रोल का मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो दूसरा कहता है कि पॉवर्टी एलिवेशन, कि गरीबी को भी प्रोटेक्ट करना है, कि गरीबी की एलिवेशन यानी कि गरीबी को ख़त्म करना है। Air conditioning, yes, air conditioning जो है ये भी एक Environment प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर आती है, ठीक है।
कि बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे आपने ग्रीन हाउस गैसेस के इफेक्ट में बारे में पढ़ा, कौन कौन सी जो गैसेज है ओजोन की डिप्लेशन कर रही हैं, तो उस तरह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है वो कि आ, मतलब कि जो एयर कंडीशन एसी वगैरह जो होते हैं हमसे उनसे रिलीज़ होती है, ठीक है। रेफ्रिजरेटर हो गए, इनसे जो रिलीज़ होती है जो कि ओजोन लेयर का जो उसको डिप्लीशन कर रही है, ठीक है। ओडीएस सब्सटेंस इसको कहते हैं, ओजोन लेयर डिप्लेशन सब्सटेंसेस जो उसको ख़त्म कर रही है। एयर कंडीशनों को भी हमें इस चीज़ को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो ये अगर होगा तो इससे हमारा क्या होगा, ओजोन होल हो सकता है। Use of the paper bag, paper bag को यूज़ करोगे यानी कि कहने का मतलब कि प्लास्टिक हमें यूज़ नहीं करना है। अगर प्लास्टिक आपको पता है एक ऐसा थिंग्स है जो कि कभी ख़त्म होता ही नहीं है, ठीक है। पेपर के बैग हम यूज़ करेंगे तो वो जल्दी एग्जिट हो सकते हैं। तो यहाँ पे पॉवर्टी एलिवेशन ये यहाँ पर रिलेट नहीं कर रहा है, Environment प्रोटेक्शन से पॉवर्टी एलिवेशन का कोई रिलेशन नहीं है। Option B is the right option. जिन बच्चों ने बी ऑप्शन मार्क किया है बहुत बढ़िया आंसर दिया, उनका आंसर बिल्कुल लाजवाब है, सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि environment is composite state of, environment जो है वो कंपोजिट स्टेट है किसकी, बायोटिक फैक्टर्स की है, फिजियोग्राफिक फैक्टर्स की है, बायोटिक फैक्टर्स की है। देखिए जब Environment हमने पढ़ा इसमें आपको क्या होगा कि Environment में हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, हमें यहाँ पे बायोटिक थिंग्स भी देखने को मिलती हैं और अबायोटिक फैक्टर्स भी देखने को मिलते हैं, यानी कि बायोटिक और बायोटिक जो हमने पढ़ा था कंपोनेंट्स, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को, बायोटिक्स में लिविंग थिंग्स जो आ जाती हैं, बायोटिक में क्या है, जैसे एयर होगी, सनलाइट होगी, तो ये क्या है, अबायोटिक फैक्टर्स हैं आपके, ठीक है। Environment में हमें बायोटिक फैक्टर भी देखने को मिलते हैं, बायोटिक भी देखने को मिलते हैं और फिजियोग्राफिक फैक्टर भी हमें जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलती हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो ऑल ऑफ the this हो जाएगा। जिन बच्चों ने डी ऑप्शन मार्क किया बहुत बढ़िया आंसर उनका। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, what is the thin layer of the gases around the earth called. दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा हो, थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दो अगर आपने नहीं किया अभी तक। थिन लेयर कौन सी होती है गैसेस के अराउंड जो अर्थ की होती है, क्या बायोस्फीयर होती है, वाटर पार्टिकल्स होते हैं, एटमोस्फियर होती है या हाइड्रोस्फीयर्स होती हैं। दोस्तों जो ये चीज़ें हैं बायोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, इनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि JKPSI के एग्जाम में इनके रिलेटेड थोड़ा थ्योरेटिकल कुछ चीज़ें होती हैं जो कि हमें थ्योरेटिकल पढ़ने से ही पता चलती हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जो हम MCQs के थ्रू भी चीज़ों को कवर कर लेते हैं। जिन बच्चों ने ये टॉपिक जो पढ़े होंगे Environment, Ecology, Biodiversity, आज उनके ये सारे रिवाइज यहाँ पे हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। देखिए क्या होता है कि एक तो होता है लिथोस्फीयर, एक तो होता है एटमॉस्फेयर, दूसरा होता है आपका एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, और तीसरा कौन सा होता है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर। ये जब तीनों आपस में मिलते हैं तीसरे में कौन बनाते हैं, बायोस्फीयर। क्या बनता है, बायोस्फीयर। यहाँ पे लिविंग, यहाँ पे लाइफ पॉसिबल है जिसको हम बायोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। अब आपने मुझे बताना कि लार्जेस्ट इकोसिस्टम जो अर्थ पे है वो कौन सा है। चलो ये चीज़ें आगे की बात है।
जो थिन लेयर है वो कौन सी है? एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर। उसके बाद होता है कि atmospheric the highest percentage is of, atmospheric में हमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसकी देखने को मिलती है? ऑक्सीजन मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है, नाइट्रोजन मिलती है या फिर हाइड्रोजन मिलती है। बताएं इसका क्या आंसर हो सकता है, फोर्थ क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पे जो हमें सबसे हाई मास्टर, अगर आपको बोला जाएगा कि एटमॉस्फेयर में, एयर में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस देखने को मिलती है, कौन सी गैस होती है देखने को, तो कहाँ मिलती होगी ये? नाइट्रोजन। क्या बोलती है? नाइट्रोजन। कितनी परसेंट? सेवेंटी एट परसेंट ये हमें देखने को मिलती है। ये चीज़ मैंने आपको आई थिंक पढ़ाई भी थी, मैंने जनरल नॉलेज के लेक्चर में ही हमने कवर की होगी। इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? Overall degradation of the environment attribute, सभी Environment जो एट्रीब्यूट्स हैं उनका डिग्रेडेशन करना। Adverse changes brought in by the human activity, कुछ चेंजेस लाना Environment में, जैसे कि मान लो कि ये फॉरेस्ट है, ठीक है, ये फॉरेस्ट है, इनको कटिंग करके यहाँ पे क्या गया, अब रूरल एरिया से लोग कहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं? अर्बन में शिफ्ट हो रहे हैं, तो जिससे डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, वो भी एक ह्यूमन की एक्टिविटीज़ है जो कि एक Biodiversity को लॉस हो रहा है, ठीक है जी, Environment का। Ecological imbalance because ecological diversity, ecological imbalance जो हो रहा है वो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी के कारण हो रहा है, ठीक है। इसका भी जो राइट ऑप्शन है वो डी, क्योंकि मुझे यहाँ पे तीनों फैक्टर यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये डिग्रेडेशन कर रहे हैं, तो सामने दिख रहा है यार, अगर इनका हम समझें इनको ध्यान से, एडवर्स चेंजेस जो हो रही हैं हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से। Environment Protection Act EPA, Environment Protection Act is also known as, क्या बोलते हैं इसको? इसको हम बोलते हैं अम्ब्रेला लेजिस्लेशन, चड्डी मुबारक, इन्वायरमेंटल लेजिस्लेशन या फिर इको सेफ्टी। तो इसको बोलते हैं हम अम्ब्रेला लेजिस्लेशन। क्यों? नाइन, ये जो मैंने बताया Environment प्रोटेक्शन एक्ट, तो आपको अगर आपसे पूछा जाएगा कि Environment प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन तो होगा, हो सकता है एक्ट की जगह यहाँ पे एजेंसी भी हो, ये भी याद रखना, ठीक है। 1986 मैंने इसकी डेट आपको बता दी कि ये एस्टेब्लिश किया गया किसके लिए, Environment की प्रोटेक्शन के लिए, कुछ स्टेप्स लिए गए इसको इम्प्रूव बचाने के लिए Environment को। उसके बाद यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, which of the following is not true about the ecosystem. Ecosystem के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या चीज़ यहाँ पे सही नहीं है, फिट नहीं बैठती है। It represent all living organism and physical environment it many given space time to unit. देखिए ये बात तो सही है कि Environment जो सॉरी इकोसिस्टम है उसमें क्या होता है, नॉन लिविंग थिंग्स जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी इंटरेक्शंस होती है Environment से, लिविंग हो गए ऑर्गेनिज्म, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। ऑल लिविंग, ये तो चीज़ पढ़ी ली कि हमारा फिजिकल Environment से इनकी इंटरेक्शन होती है, तो ऑप्शन ए तो यहाँ पे ठीक है। ये एक फंक्शनल यूनिट भी है, और इसकी एक अपनी प्रोडक्टिविटी है। अगर यहाँ पे आपको लगता है कि ऑप्शन ए भी सही है, सी भी सही है, ठीक है, और it is a close system ना, it is a open system. क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी डाइवर्सिटी स्पीशीज आपको देखने को मिल सकती हैं। तो ये हमारा क्लोज सिस्टम तो हो नहीं सकता। और एडिशनल अगर पॉइंट की हम बात करें तो option D is the right option हो जाएगा। इकोसिस्टम की जो टर्म थी उसको क्वाइन करने वाले थे जर्मन हैकल, हैकल 1866 में उन्होंने इस टर्म को क्वाइन किया गया था, याद रखना, important. Next question, ecology. Ecology is the study of relationship between, किस किस चीज़ की रिलेशनशिप को ये स्टडी करता है? ऑर्गेनिज्म और Environment की करता है, मैन और फॉरेस्ट की करता है, सॉइल और वाटर की करता है, हस्बैंड वाइफ। तो मजाक वाला ऑप्शन हो गया, डी ऑप्शन है ना, सॉइल और वाटर की भी नहीं। ऑर्गेनिज्म, जो ऑर्गेनिज्म आपके चाहे लिविंग, लिविंग है, नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है और Environment, इन दोनों का जो इंटरेक्शन है वो कौन करता है? Ecology. कौन करता है? Ecology. Option A is the right option. जिन बच्चों ने ऑप्शन ए मार्क किया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Which of the following is an artificial ecosystem? Artificial ecosystem क्या होता है दोस्तों? इकोसिस्टम में क्या होता है कि इकोसिस्टम में आपके कितने तरह के इकोसिस्टम होते हैं, एक तो आर्टिफिशियल होते हैं, दूसरे नेचुरल इकोसिस्टम होते हैं। अब नेचुरल इकोसिस्टम कौन से होते हैं सर? नेचुरल, यहाँ पे थोड़ा ब्लर हो जाता है, उसकी थोड़ा दिक्कत फेस करनी पड़ती है आपको। नेचुरल इकोसिस्टम होता है एक, और दूसरा कौन सा होता है? Artificial ecosystem. Artificial natural ecosystem में कौन कौन आता है? नेचुरल इकोसिस्टम में आता है आपका टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो गया, एक्वेटिक इकोसिस्टम हो गया, टेरेस्ट्रियल के अंदर फॉरेस्ट आ गया, ग्रासलैंड आ गया, डेजर्ट आ गए, एक्वेटिक के अंदर फ्रेश वाटर आ गया, मैरीन सी वगैरह आ गए, ठीक है ना। और यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि जहाँ पे जो रनिंग, रनिंग वाटर, ये भी एक नेचुरल इकोसिस्टम है। रनिंग वाटर जो होता है, याद रखिएगा, उसको हम क्या बोलते हैं? वो होता है लोटिक, उसको बोलते हैं लोटिक। ये टर्म बड़ी इंपॉर्टेंट है, लोटिक, L O T I C, जो कि जैसे एग्जाम्पल होगी रनिंग वाटर की, रिवर, रिवर होगी। और दूसरी यहाँ पे कौन आता है? लैंटिक। लैंटिक यानी कि लैंड करना, रुका हुआ, पॉन्ड। ये क्वेश्चन फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के एग्जाम में पूछा भी गया था, ठीक है जी। कौन सा वाला? कि जो नेचुरल इकोसिस्टम, नेचुरल इकोसिस्टम है उसमें कितने तरह के आते हैं? टेरेस्ट्रियल जो ज़मीन पे हैं, एक्वेटिक जो पानी में है, ये चीज़ें सारी हमने पढ़ी हैं, मैरीन में भी हैं। और फ्रेश वाटर की कौन कौन सी है? एक रनिंग वाटर जो कि लोटिक जिसको बोलते हैं, और जो स्टैंडिंग होता है उसको हम क्या बोलते हैं? लैंटिक बोलते हैं, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे इकोसिस्टम की थोड़ी बात कर लेते हैं, तो इसका क्या आएगा सर, आंसर बता दो। फॉरेस्ट, फॉरेस्ट मैंने आपको बताया नेचुरल है, ग्रासलैंड भी मैंने आपको बताया फॉरेस्ट है। लेक क्या है? लेक रुका हुआ है, तो ये कौन सा आ गया? लैंटिक।
लेक रुका ही हुआ पाना होता है ना, जैसे कि आपने सोनी सर मानसर लेक देख लो, हमारे जम्मू में तो यही है, हम कहाँ डल लेक हमारे नसीब में। तो यहाँ पे अगर देखिएगा इकोसिस्टम के बारे में, इकोसिस्टम जो है इसको किसने फर्स्ट टाइम यूज़ किया? एजी टांसले ने। किसने किया? एजी टांसले, जिनका नाम था। 1935 में इन्होंने इसको यूज़ किया था। और इकोसिस्टम दो प्रकार के होते हैं, ये चीज़ मैंने आपको बता दी। The number of organism that can be supported by the environment in a given area is known as. Number of organism that can be supported by the environment. कुछ नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं जिनको द environment में क्या मिल रहा है, फूड मिल रहा है, शेल्टर मिल रहा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मिल रही हैं उनको, सर्वाइविंग की ये सारी चीज़ें उनको मिल रही हैं Environment पे, ठीक है, वो किसी गिवन एरिया में, उसको क्या बोलेंगे? Number of organism that can be supported by the environment in a given area is known as population. Sir population तो इसमें ऐसा कुछ नहीं था, population group of the interbreeding organism, ठीक है सर, ये चीज़ बड़ी, जैसे कि, कि एक चीज़ की जैसे लाइन हो गई यार, किसी एक एरिया में सिर्फ लाइन ही लाइन है, ठीक है, वो होगी पॉपुलेशन। तो ऐसा तो कुछ नहीं कि नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म, ये बोल रहे हैं नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म बहुत, तो ऑप्शन ए तो यहाँ पे नहीं होगा। पैरामीट, पैरामीट का यहाँ पे कोई काम ही नहीं है, नन ऑफ द ऑप्शन यहाँ पे हो ही नहीं सकता। तो कैरिंग कैपेसिटी हम इसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे? Carrying capacity is the right option, option B is the right option. इस तरह के क्वेश्चन आने के बहुत, अगर इस तरह के क्वेश्चन आप, ये एक लास्ट लेवल है जिसको बोलते हैं jkssb का एंड लेवल, इससे ज़्यादा हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं बन सकता, क्योंकि सारे क्वेश्चन ना के एस आई एस प्रीलिम्स के एग्जाम के क्वेश्चन हैं सारे question. Which one of the following terms describe not only the physical weight physical space occupied by the organism but also function role in the community of the organism. क्या बोलते हैं भाई इसको, जल्दी से इसका आंसर मार्क करो अगर आपको आता है तो। चलो इसके बाद में एक चीज़ और आपको एक्सप्लेन करना रहेगा जो कि करवानी थी। देखिए पोजीशन, पोजीशन बताता है और क्या बताता है, फंक्शनल रोल बताता है, फंक्शनल रोल बताता है। कौन बताता है भाई? Habitat, home range, ecological niche. Right option क्या हो जाएगा? इकोलॉजिकल जो है वो हमें ये बताता है कि उसका क्या एक रोल है स्पीशीज का उसके हैबिटेट में, ठीक है, ये याद रखना। कौन बताता है? इकोलॉजिकल नाइच। उसके बाद यहाँ पे अगर एग्जाम्पल के तौर पे एक चीज़ की बात करें, दो इकोसिस्टम, ये चीज़ हमेशा टर्म पूछी जाती है कि इकोटोन क्या होती है। इकोटोन वो होती है जो कि ट्रांजिशनल जोन होता है, टू ट्रांजिशनल जोन होता है टू इकोसिस्टम में, उसको बोलते हैं हम इकोटोन। जैसे कि आपने बोला ग्रासलैंड, ग्रासलैंड कौन सा इकोसिस्टम है, नेचुरल है, कौन सी ब्राइट टाइप है उसकी, टेरिस्ट्रियल। ओके, टेरेस्ट्रियल, मैनग्रोव आ गई। ये जो जोन इनका बना इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम इकोटोन। क्या बोलते हैं, किस नाम से हम जानते हैं इसको, बोलते हैं इकोटोन। ठीक है, किस तरह से, ये मान लो आपका आ गया ग्रासलैंड, ये आ गया आपका मैनग्रोव, ये वाला जो पोर्शन हो गया इस जोन को हम बोलते हैं इकोटोन। क्या बोलते हैं, इकोटोन। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इकोलॉजिकल नाइच। उसके बाद आता है कि which one of the following ecosystem cover the largest area of the earth surface. Earth surface का जो सबसे लार्जेस्ट एरिया जो है वो किसने, किसके द्वारा, किस इकोसिस्टम के द्वारा कवर किया गया है। देखिए मैंने आपको सिर्फ दो तरह के इकोसिस्टम बताए, नेचुरल इकोसिस्टम और आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। डेजर्ट कौन सा है सर, डेजर्ट की अगर बात करें तो ये एक नेचुरल का है, कौन सी टाइप है, टेरेस्ट्रियल। ग्रासलैंड भी टेरेस्ट्रियल है, माउंटेन टेरेस्ट्रियल, और यहाँ पे आपका आता है marine ecosystem. Marine ecosystem is the type of aquatic ecosystem. मैं तो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम के बारे में आपको बताना भूल गया, क्योंकि मैरीन इकोसिस्टम है जो ये सबसे लार्जेस्ट एरिया जो अर्थ का सरफेस, अर्थ का सरफेस है किसके द्वारा कवर किया जाता है, मैरीन इकोसिस्टम द्वारा, जो कि सी वगैरह हो गए, समुंदर वगैरह। हाँ, आर्टिफिशियल इकोसिस्टम है जैसे आता है आपका डैम हो गया, एक्वेरियम हो गए, ये सारी चीज़ें आती हैं। गाइस अगर लेक्चर अच्छा लग रहा हो तो लेक्चर को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Which of the following does not help maintain the ecological balance, इनमें से कौन सा एक ऑप्शन ऐसा है कि जो इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन नहीं रखता है। Cutting forest, afforestation, rain water management, biosphere reserve. देखिए बायोस्फीयर जो रिजर्व है हमारे इंडिया में टोटल कितने, 18 है। अगर रिजर्व रख रहे हैं तो हमारे इकोलॉजिकल बैलेंस को इम्बैलेंस नहीं कर रहे हैं, वो मेंटेन हो रहा है। रेन वाटर की मैनेजमेंट करेंगे तो तब भी हमारा क्या होगा कि वो एक, क्यों, जैसे मैंने बोला इकोसिस्टम, रेन वाटर मैनेजमेंट कैसे हो रही है, डैम में उसकी मैनेजमेंट हो रही है, ठीक है, जैसे कि सेव कर रहे हैं रेन वाटर को हम, ठीक है। उसके साथ में हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस है वो इम्बैलेंस नहीं हो रहा है। एफॉरेस्टेशन यानी कि प्लांटिंग द ट्रीज, ट्रीज को उगाए जा रहे हैं तो ये हमारी डिफॉरेस्टेशन नहीं है। कटिंग फॉरेस्ट, अगर हम ट्रीज को कट कर रहे हैं उससे हमारा इकोलॉजिकल जो है वो इनबैलेंस हो रहा है, ठीक है। Option A is the right option. Which one of the following is one of the main cause of the ecological imbalance in India. ये सारे क्वेश्चन जो हैं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। कौन सा इनमें से एक ऐसा कारण है जो इकोलॉजिकल इम्बैलेंस करता है इंडिया में? Deforestation, desertification, flood and famine, rainfall variation. तो मैंने आपको प्रीवियस में ही बता दिया कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या होता है कि एक इकोलॉजिकल इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है। कैसे? जैसे मैंने बोल दिया कि ये कोई पर्टिकुलर फॉरेस्ट है, पर्टिकुलर फॉरेस्ट है, यहाँ पे पर्टिकुलर स्पीशीज़ रहती हैं, यहाँ पे कोई पॉपुलेशन कम्युनिटीज़ रहती हैं, कम्युनिटी रहती है, ठीक है, बहुत सारी स्पीशीज़ रहती हैं, कोई पर्टिकुलर की बात नहीं कर रहा मैं, लाइन रह सकते हैं, एलिफेंट हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, डीर हो सकते हैं, फॉक्स हो सकते हैं, सारे हो सकते हैं, मंकीज भी हो सकते हैं। अब क्या हो गया कि डिफॉरेस्टेशन हो गया, जंगल की कटाई शुरू हो गई। अब ये जो स्पीशीज़ है कहाँ जाएंगी, या तो ये मर जाएंगी, ठीक है, कुछ तो मर ही जाएंगी क्योंकि वो इनके अलावा वो उनका लाइफ है जो पॉसिबल नहीं होगी। दूसरे क्या होंगे, दूर दराज के जो एरिया से लोगों के घर, विलेज वगैरह जो पास पास के एरिया होंगे वहाँ पे भागना शुरू हो जाएंगे। उससे क्या होगा, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है डिफॉरेस्टेशन की वजह से, ठीक है। Environment पे भी इफेक्ट पड़ रहे हैं, क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है किसकी वजह से, डिफॉरेस्टेशन की वजह से। और भी बहुत सारे कारण हैं, ये भी एक इसका मेजर कारण है। The highest tropical level in an ecosystem is maintain by, कौन मेंटेन करता है सबसे ज़्यादा एक हाईएस्ट ट्रॉपिकल? इस तरह के क्वेश्चन आपको ज़रूर एग्जामिनर पूछ सकता है और इनको आप स्किप बिल्कुल भी मत करना। देखिए, हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस, डिकम्पोजर। हर्बीवोरस कौन से होते हैं? शाकाहारी। कार्निवोरस कौन होते हैं? मांसाहारी। ओमनीवोरस कौन से होते हैं? एच प्लस सी, यानी कि हर्बीवोरस भी और कार्निवोरस भी। Example, biggest example human, human being, जैसे हम लोग हो गए। डिकम्पोजर जो कि सड़ी गली चीज़ों पे लगते हैं, इनको छोड़ो। इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका ओमनीवोरस। ओमनीवोरस का जो सबसे बड़ा हाईएस्ट ट्रॉपिक लेवल इकोसिस्टम में ऑब्टेन करता है। क्यों? क्योंकि जो ओमनीवोरस है ये दोनों तरह की जो कंज्यूमर है, किसका भी, बोथ प्लांट्स का भी और आपका एनिमल्स का भी। ये चीज़ें हो गई, प्लांट्स का भी फीड करता है और ये एनिमल्स का भी फीड करता है। यहाँ पे हमारा आधा लेक्चर कंप्लीट हो चुका है, कहने का मतलब कि पंद्रह क्वेश्चन हमारे हो गए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is not a biotic component of an ecosystem. इसी तरह का क्वेश्चन एक jkpsi के एग्जाम में पूछा था मैं, इसलिए क्वेश्चन का लेवल मैंने वही रखा है जो आपको एग्जामिनर पूछ सकता है, ठीक है। Air, plant, bacteria, animals. Ecosystem की टर्म किसने कॉइन की थी, अब बताएं ज़रा। एजी टांसले ने। कब? नाइनटीन थर्टी फाइव में। इकोसिस्टम के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो बायोटिक होता है, एक एबायोटिक होता है। बायोटिक कंपोनेंट कौन से होते हैं? जो वहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स आपको देखने को मिलते हैं। जैसे सर, जैसे सर हो गए आपके बायोटिक लिविंग इकोसिस्टम में हो गए, जैसे लाइन हो गया, एलिफेंट, कुछ भी लिविंग थिंग्स यार, ठीक है ना, ये चीज़ें होगी। अब जो बायोटिक एबायोटिक होती हैं वहाँ पे कौन सी होती है? नॉन लिविंग्स होती हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि बायोटिक का कौन सा कंपोनेंट नहीं है? Air, air, sunlight, wind, humidity, topography, edaphic, जो भी चीज़ें, टेम्परेचर हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। और एक चीज़ और है इंपॉर्टेंट, अब अगर एग्जामिनर आपको पूछेगा कि बायोटिक और एबायोटिक का जो रिलेशन है, इस रिलेशन को हम क्या कहते हैं, एबायोटिक। इस रिलेशन को हम क्या कहते हैं दोस्तों? होलो सैनो, सैनोसर्स, कुछ इस नाम से जानते हैं, हेलो सेंसर्स, होलो सेंसर्स, ठीक है। A option is the right option. The primary source of energy in eco body, environmental body में अगर बात की जाए तो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी क्या हो सकती है? खुद आइडिया लगाओ बिना ऑप्शन के, विदाउट एनी ऑप्शन गेस करो क्या हो सकता है इसका आंसर। प्लांट है, कहाँ से एनर्जी लेगा? देखिए एक कोई प्लांट है ना, अगर हम इंसान भी हैं, एनर्जी तो फूड से तो लेंगे, पर फूड कहाँ से एनर्जी लेगा? Main source of the energy क्या है इको बॉडी का? वो है सनलाइट, ठीक है जी। अब हम तो बोल रहे हैं कि हम एनर्जी कहाँ से लेंगे, हम एनर्जी ले लेंगे कुछ खा के, कुछ खाने के लिए। अगर मैंने बोला कि मैंने हमने चावल खा के एनर्जी ले लेंगे, जो चावल है वो कहाँ पे उगता है? वो भी तो ज़मीन पे ही उगेगा ना, लैंड पे उगेगा। लैंड पे उगेगा तो इसके लिए क्या चाहिए? इसको सन लाइट भी चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए, अपना खाना तैयार करने के लिए, ठीक है। तो इसलिए मेन सोर्स जो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी का कौन सा होता है? सनलाइट होता है इको बॉडी में। Option C is the right option. The most significant aspect of the biodiversity is, most significant जो एक्सेप्ट है Biodiversity का वो क्या है यहाँ पे? सिग्निफिकेंट एक्सेप्ट जो Biodiversity का वो फूड है, ड्रग है, इंडस्ट्री यूज है। सिग्निफिकेंट जो एक्सेप्ट है वो है मेंटेन्स, इकोसिस्टम को हम मेंटेन करके रखेंगे, यही एक हमारे लिए बड़ा एक्सेप्ट बन सकता है, बनेगा। The destruction of biodiversity is due to, destruction यानी कि लॉस हो रहा है Biodiversity में किस वजह के कारण, क्या कारण हो सकते हैं? जल्दी से आंसर मार्क कीजिएगा, क्या हो सकता है इसका आंसर जल्दी से बताइए। लॉस ऑफ Biodiversity, Biodiversity का खात्मा हो रहा है किसकी वजह से? The lack of natural habitats of the organism, environment pollution, yes environment pollution कौन कर रहा है? हम भी कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि जब ग्रीन हाउसेस जो गैसेस हैं अगर ये एक एवरेज रेंज में रहती हैं तो धरती का जो टेम्परेचर होगा वो कितना होगा? 50 डिग्री सेल्सियस। अगर ये टोटली ख़त्म हो जाती, बल्कि ख़त्म तो होंगी नहीं, बढ़ रही हैं, अगर ये नहीं होती तो माइनस एटी डिग्री सेल्सियस हमारे अर्थ का टेम्परेचर होता, यहाँ पे सर्वाइव करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था, ठीक है। इसलिए ग्रीन हाउसेस जो गैसेस हैं ये प्रोटेक्ट करती हैं हमें।
इस चीज़ से, यानी कि हमारे जो वर्तमान है उसको एक एवरेज टेम्परेचर के तौर पे रखती हैं। अब ये इनकी जब परत मोटी हो जाएगी फिर क्या होगा, गर्मी ज़्यादा होगी, रेडिएशन आएगा अंदर, ज़्यादा रेडिएशन, गर्मी ज़्यादा होगी। फॉरेस्ट की डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, Biodiversity का लॉस हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। Environment पोल्यूशन काज हो रही है, burning of carbon dioxide release हो रही है उसकी वजह से, बिल्कुल हो रहा है। Lack of natural habitats of organism, natural habitats जो हैं उनका खात्मा हो रहा है, यानी कि स्पीशीज़ को ख़त्म किया जा रहा है। किसकी वजह से? जैसे मैंने आपको एक बेस्ट एग्जांपल दिया कि हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं। डिफॉरेस्टेशन करने से क्या हो रहा है कि जो स्पीशीज़ है वो भाग रही हैं, उनको कोई ठिकाना नहीं मिला। अब आपको देखते हो कि कुछ एरियाज़ में क्या होता है कि अब हर ये भी चीज़ें भी आज की लाइफ में देखा जाए तो ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सड़कें वगैरह भी इंपॉर्टेंट है। कुछ एरियाज़ में जो कि पहाड़ी एरियाज है वहाँ पे सड़कें वगैरह निकाली जाती है, डिफॉरेस्टेशन होती है, तो वहाँ पे क्या होता है मंकी वगैरह जो भाग के कुछ एरियाज़ में चले जाते हैं, ठीक है, और वो अपना मतलब कि उनको भी अपना एक हैबिटेट चाहिए होता है, तो तभी वो वहाँ से अपना बोरे बिस्तर उठा के भाग जाते हैं ना, ऐसा ही कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, Biodiversity का यहाँ पे क्या मतलब है। Biodiversity सर अब Biodiversity पे पहुँच गए क्योंकि हमने Environment पे भी डिस्कशन कर ली, इकोलॉजिकल पे भी कर ली और हमने उस पर भी कर ली, इकोसिस्टम पे भी कर ली। अब हम पढ़ेंगे Biodiversity. अब Biodiversity जो है ये क्या है कि बायो लिविंग डाइवर्सिटी वेराइटी, मतलब कौन कौन सी variety of life on the earth, तो जिसको बोलते हैं Biodiversity. अब इसकी जो टर्म थी इसको किसके द्वारा लिया गया है, वो है वाल्टर जी रोजन द्वारा। वाल्टर, वाल्टर जी रोजन 1985 में, वाल्टर जी रोजन, ठीक है जी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट इनको देखते हैं इसका क्या मतलब। Diverse kind of plants and vegetation, diverse kind of animals, diverse बोलते हैं Biodiversity का मतलब ये है कि डाइवर्स काइंड्स ऑफ प्लांट्स और वेजिटेशन, यानी कि प्लांट्स भी हैं और वेजिटेशन भी हैं, ठीक है। डाइवर्स काइंड्स ऑफ एलिमेंट्स यानी कि वो एनिमल्स हैं, सिर्फ प्लांट्स नहीं है, ठीक है। डाइवर्स काइंड्स ऑफ प्लांट्स भी हैं, एनिमल्स भी हैं, बट किसी पर्टिकुलर एरिया में। Diverse kinds of exotic plants and animal, जो बाहर से लगाए हुए हैं एक्सोटिक ही है, वो चीज़ें यहाँ पे काम नहीं है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है, मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है, वो है डाइवर्स काइंड्स ऑफ प्लांट, कुछ अलग तरह के प्लांट्स, कुछ अलग तरह मतलब बहुत डिफरेंट टाइप्स के प्लांट्स और डिफरेंट तरह के एनिमल्स, लाइन हो गया, एलिफेंट्स हो गए, बहुत सारे फिशेज वगैरह हो गए। तो ये क्या है, एक पर्टिकुलर एरिया में रहते हैं, तो इसको हम बोलते हैं Biodiversity का एक प्रॉपर मीनिंग कह सकते हैं। Biodiversity तीन तरह की होती है, genetic biodiversity, species biodiversity, ecosystem biodiversity. Genetic में जो कौन सी आती है, जो कि और एग्जाम्पल होगी जैसे कलर साइज ऑफ रोज हो गए, जैसे डिफरेंट डिफरेंट तरह के रोसेस होते हैं, वाइट होता है, ऑरेंज होता है, रेड होता है, तीन तरह के रोजेस, मतलब एक ही जेनेटिक है ना, जेनेटिक इनके अलग अलग है, यानी कि जेनेटिक यानी कि है तो एक ही फैमिली से है ना, रोज़ की फैमिली से, तो कलर अलग अलग है। स्पीशीज Biodiversity होगी जैसे कि number of plants, animals, birds in area, किसी पर्टिकुलर एरिया में अगर देखें तो स्पीशीज़ वहाँ पे होती हैं, जैसे कि अलग अलग तरह के प्लांट्स हो गए, समझ सकते हो आप, ठीक है। इकोसिस्टम Biodiversity क्या हो गया कि जो कि किसी एरिया में एक्वेटिक भी है, डेजर्ट भी है, मैनग्रोव भी है, उसको बोलते हैं ecosystem biodiversity. The main reason for the decrease in the biodiversity is क्या है, किस रीज़न से मतलब कि Biodiversity जो डिक्रीज हो रही है? मैंने बोली लॉस ऑफ हैबिटेट पॉपुलेशन से, नेचुरल हैबिटेट डिस्ट्रक्शन से, ओवर एक्सप्लॉयटेशन से, इंट्रोड्यूस ऑफ एक्सोटिक स्पीशीज से, हैबिटेट, हैबिटेट पॉल्यूशन से, नेचुरल हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। तो ये जो नेचुरल हैबिटेट डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं ना हम लोग, हमारी तरफ से ही हो रहा है, क्योंकि ह्यूमन का ही बहुत बड़ा यहाँ पे योगदान है इस चीज़ के लिए, लॉस ऑफ Biodiversity, ठीक है, ये चीज़ है। Biodiversity has maximum danger from, biodiversity जो है बहुत ही ज़्यादा डेंजर है किससे? डिस्ट्रक्शन ऑफ नेचुरल हैबिटेट से, इम्प्रॉपर एग्रीकल्चर ऑपरेशन से, Climate change. Biodiversity कैसे खत्म हो रही है? मैंने बोला है नेचुरल हैबिटेट से, जो कि डिस्ट्रक्शन हो रही है वेजिटेशन की, बस यही है। वाटर पोल्यूशन के कारण से नहीं हो रही होगी, बट ऐसा नहीं है कि टोटली ख़त्म हो रही है, नो, तो थोड़ा बहुत तो इतना क्लाइमेट में चेंजेस तो आता ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है the hotspot of biodiversity in India are, कौन कौन सा यहाँ पे एक हॉटस्पॉट Biodiversity इंडिया में, तो टोटल चार तरह के Biodiversity हॉटस्पॉट है हमारे इंडिया में अगर बात की जाए तो। वेस्टर्न हिमालयास, वेस्टर्न नहीं है, देखिए मैं आपको बता दूं, एक तो हिमालयास है, ठीक है, हिमालयंस है जिसमें हमारा इंडिया, पाकिस्तान, तिब्बत, नेपाल, चाइना, भूटान और म्यांमार, ये हमारी हमारी कंट्रीज यहाँ पे इंक्लूड होती है। और इंडो बर्मा आ गया, सुंडा लैंड आ गया, ठीक है, ये क्या है, तीन है, और कौन सा है, वेस्टर्न घाट, ठीक है, वेस्टर्न घाट, ये चार तरह के, यानी कि हिमालयास आ गए, दूसरा कौन सा आ गया, इंडो बर्मा, थर्ड नंबर पे आ गया सुंडा लैंड, फोर्थ नंबर पे आ गया वेस्टर्न घाट घाट्स, ठीक है। ये चार तरह के क्या हैं, ये चार तरह के Biodiversity हॉटस्पॉट है इंडिया में, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि concept of biodiversity hotspot India में किसके द्वारा लिया गया था, वो लिया था नॉर्मन मायर्स द्वारा, Myers, M Y E R S, 1988 में, 1988 में, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन क्या कहते हैं, वेस्टर्न हिमालयस, वेस्टर्न हिमालयस ये नहीं ऑप्शन नहीं है, वेस्टर्न हिमालयस ये भी नहीं है, सुंदर, सुंदरबनी, सुंदरलैंड कुछ ऐसा था, eastern Himalayas yes and the Western Ghat, ठीक है, बिल्कुल सही है। ईस्टर्न घाट तो यहाँ पे ऑप्शन था नहीं, सुंदरबन भी कुछ ऐसा था ही नहीं, ईस्टर्न, ईस्टर्न हिमालयास और आपका वेस्टर्न हिमालय, वेस्टर्न घाट्स, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया कि और जो हमारी इंडिया की स्टेट्स कौन कौन सी आती हैं हिमालयस की, अगर मैं बात करूं इंडियन की स्टेट्स जो आपकी इसमें इंक्लूड होती हैं हिमालयस में, हिमालयस के Biodiversity हॉटस्पॉट में जो फर्स्ट टाइप है, वेस्ट बंगाल हो गया, सिक्किम हो गया, असम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया और हमारा जे एंड के भी है। ये पांच स्टेट जो हैं ये इंक्लूड होती हैं हिमालयस के हॉटस्पॉट में। Endangered species are listed in, कहाँ पे आपको इंडेंजर्ड स्पीशीज यहाँ पे देखने को, डेड स्टॉक बुक में, रेड डाटा बुक में, लाइव स्टॉक बुक में, नन ऑफ द। तो ये देखने को मिलती है हमें रेड डाटा बुक में। और यहाँ पे हमें इनके आई यू सी एन स्टेटस भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, रेड डाटा बुक के बारे में, रेड डाटा बुक जो है एक, इसको रेड डेटा लिस्ट भी कह सकते कहते हैं। तो ये पब्लिश कब हुई थी रेड डाटा बुक? 1964 में। कब हुई थी? 1964 में। और ये आई यू सी एन का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। आई यू सी एन जो स्टेटस कहते हैं, International Union for Conservation of Nature, जो कि फॉर्म्ड कब हुआ था? 5 अक्टूबर 1948 में। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? स्विट्ज़रलैंड में। किसका? आई यू सी एन का, स्विट्ज़रलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 25 है, Which one of the following is not a site for an in situ method of the conservation of flora. In situ की यहाँ पे कौन सी एक साइट नहीं है। देखिए इन सीतू क्या होता है सबसे पहले और एक्स सीतू क्या होता है। इन सीतू और ex situ, ex situ. In situ को हम एक नाम से जानते हैं ऑन साइट। ऑन साइट यानी कि जो ऑन अंदर, इन साइड भी कह सकते हो, इसको बोलते हैं हम आउटसाइड या फिर ऑफ साइड, ऑफ साइड भी बोलते हैं, ऑफ साइट। और यहाँ पे क्या होता है, इन सीतू में आते हैं जैसे कि कंजर्वेशन नेचुरल हैबिटेट, जो नेचर में है उनको वहीं पे सेव कर देंगे। जैसे कि आ, हमारे यहाँ पे आ जाते हैं नेशनल पार्क वगैरह आ जाते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आ जाती हैं, ये किसके अंदर आती हैं? बायोस्फीयर रिजर्व आते हैं, जो जहाँ की चीज़ है उसको वहीं पे रहने दो। तो ये तीनों जो ऑप्शन है ये किसके हैं? इन सेतु के हैं। तो ये बोल रहा है कि किसका नहीं है नॉट ए साइट, वो है बोटेनिकल गार्डन, जैसे जू हो गए, जू हो गए, जो सीड बोलते हैं, जीन बैंक बोलते हैं, जहाँ पे आपको स्पीशीज़ के सीड वगैरह ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक्वेरियम हो गया, जैसे जम्मू में जो एक्वेरियम है वहाँ पे आपकी बहुत सारी फिशेस की जो स्पीशीज़ वहाँ पे देखने को मिलती हैं। ठीक है, उसके बाद आता है कि which of the following gas is commonly used in cryo bank for the ex situ conservation. कौन सी गैस यहाँ पे यूज़ की जाती है इस पर्पज़ के लिए, cryo bank for the ex situ के कंजर्वेशन के लिए? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर मीथेन। तो इस पर्पज़ के लिए cryo reservation is the method of the long term storage of the resources of species. उनको लॉन्ग टर्म स्टोरेज करना रिसोर्सेज की स्पीशीज़ को। और यहाँ पे जो गैसेस यूज़ की जाती है वो आती है नाइट्रोजन, किस फॉर्म में? लिक्विड फॉर्म में।
और दूसरी कौन सी गैसेस होती है? हीलियम। हीलियम भी यहाँ पे लिक्विड फॉर्म में यूज़ की जाती है। ये दो गैसेस का यूज़ होता है किसके लिए? एक्स सीटू की कंजर्वेशन के लिए, जो कि क्रिप्टो क्रिप्टो बैंक यूज़ करता है। Climate change is caused by, किसकी वजह से ये काज्ड हो रहा है भाई, किसकी तरह से क्लाइमेट में ये बदलाव देखने को मिलते हैं, किस तरह से Climate change हो रहा है भाई। तो सबसे पहले इसका जो राइट ऑप्शन वो क्या हो जाएगा? Green house gases. Green house gases की वजह से भी हो रहा है। डिप्लेशन, ओजोन लेयर डिप्लेट हो रही है, ये इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। पोल्यूशन के बारे में भी हो रही है। D option is the right, इन सब की वजह से हो रही है। अभी यहाँ पे बड़ी बात ये आती है कि जो कॉप, जिसको बोलते हैं हम conference of the party, COP twenty seven जो अभी रिसेंटली आजकल जो हेल्ड हुआ है वो कहाँ पे हुआ है? इजिप्ट में। इजिप्ट में हुआ है। करंट अफेयर से क्वेश्चन बन सकता है कॉप ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ये जो कॉप ट्वेंटी कॉप ट्वेंटी सिक्स था वो कब हुआ? यूएन में, यूनाइटेड नेशन में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुआ था, ठीक है, ये याद रखिएगा। I think COP six seven J K P S C के एग्जाम में पूछा गया था, जो कि पेरिस में हेल्ड हुआ था। The concept of green house gases was postulate by the, किसने? सीसी पार्क ने, जे एन डबल एन जेफर ने, जोसेफ फॉरियर ने, एल जोबलर ने। तो जोसेफ फॉरियर जो थे उन्होंने इसको पोस्टुलेट किया था। ये एक मैथमेटिशियंस थे और इन्होंने इस चीज़ के बारे में ग्रीन हाउस गैसेस की डिस्कवरी की थी। एट्टी ट्वेंटी सेवन की बात है, Joseph Fourier. Which one which one of the following gases is not a green house gases? इनमें से ग्रीन हाउस गैसेस कौन सी नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड है, बिल्कुल है। सी एच फोर है, मीथेन भी है, बिल्कुल है। नाइट्रो नाइट्रो ये नाइट्रोजन है, इसको क्या बोलते हैं? नाइट्रोस ऑक्साइड, सॉरी, ये आएगा ऐसे फार्मूला एन टू ओ। ऑक्सीजन है? नहीं है, ऑक्सीजन आपकी नहीं है। कौन कौन सी होती है भाई? मीथेन, ध्यान से सुन लीजिएगा नाम इनके, नाइट्रोस ऑक्साइड। उसके बाद आती है थर्ड नंबर पे water vapour, vapour. Fourth number पे आती है कार्बन डाइऑक्साइड। फिफ्थ नंबर पे हम कह सकते हैं हाइड्रो क्लोरोफ्लूरो कार्बन, कुछ इस तरह से बनती है। सिक्स नंबर पे कह सकते हैं हाइड्रोफ्लूरो कार्बन और सेवन्थ पे आपकी ओजोन। ओजोन में जो ऑक्सीजन के कितने मॉलिक्यूल होते हैं? थ्री होते हैं। ये क्वेश्चन JKPSI के एग्जाम में पूछा भी गया था, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, India first national action plan on climate change was released in, कब किया गया? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, Climate change के रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है। मैंने जितने टॉपिक आपको मेंशन किए उनके रिलेटेड क्वेश्चन लेके, ऐसे नहीं है कि लेक्चर नंबर वन ही आपको देखने को मिला, हो सकता है लेक्चर नंबर टू भी आपके अपकमिंग डेज में देखने को मिल सकता है। दो हज़ार आठ में इसको रिलीज किया गया और इसके अंदर क्या चीज़ें की गई, जून थर्टी दो हज़ार आठ को इसको रिलीज़ किया गया। National action plan for on climate change, जिसको हम बोलते हैं N A P C C, N A P C C. और ये इसमें कितने मिशन इन्होंने कोर किए गए थे? एट मिशन। एट मिशन कौन कौन से थे उनके बारे में यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, ठीक है। एट मिशन कौन कौन से थे? वो मिशन थे, फर्स्ट मिशन था कि ये था कि national solar mission, solar power का यूज़ किया जाएगा, नेशनल सोलर मिशन। सेकंड जो था वो था national mission enhanced energy efficiency, enhanced energy efficiency. Solar mission का यूज़ किया जाएगा, यानी कि सोलर लाइट्स का यूज़ किया जाएगा जो कि Environment को प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करेगा। सस्टेनेबल सस्टेनेबल हैबिट हैबिटेट को भी ये प्रोटेक्ट करेंगे। और वाटर मिशन, वाटर के रिलेटेड भी कोई मिशन था इनका। ये याद रखना, आपसे पूछा जा सकता है कि नेशनल एक्शन प्लान के रिगार्डिंग यहाँ पे कौन सा मिशन इनका इंक्लूड नहीं था। सब सबस्टेन सस्टेनिंग द हिमालयाज का इकोसिस्टम, इकोसिस्टम शॉर्ट में लिखा। छठे नंबर पे आता है ग्रीन इंडिया, ग्रीन इंडिया, ये भी इसका एक मिशन था। सेवन्थ नंबर पे आता है सस्टेनिंग, सेवन्थ नंबर पे आता है सस्टे सस्टेनेबल वेट, हाँ सेवन्थ नंबर पे आता था सस्टेनेबल एक्वेरियम, ठीक है। एट्थ नंबर पे आता था strategic strategic knowledge for climate change. ये आठ मिशन थे जो कि N A P double C के अकॉर्डिंग थे। कैसा लगा आज का लेक्चर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। आप लोग कमेंट नहीं करते हो। और आप पीडीएफ अगर आप इसका चाहते हो तो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। jk practice द्वारा ये क्वेश्चन सेट किए गए। Environment, ecology, biodiversity, climate change पे आपके MCQs हो गए। लेक्चर नंबर टू का भी बेसब्री से इंतजार कीजिएगा। इस इस क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो लेक्चर कैसा लगा ये फीडबैक जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए bye bye and take care and God bless you to all of you. तो इसी तरह से प्रिपरेशन करते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए, कोई ना कोई एग्जाम आपका ज़रूर क्लियर होगा। अगर आप पॉजिटिव माइंड से अपनी तैयारी कर रहे हो तो कोई भी ताकत ऐसी नहीं है जो आपको अपनी सिलेक्शन लेने के लिए रोक सकती।